तो hey guys, hello, welcome back to another live trading and learning video. देखिए यहाँ पर एक पुट साइड की पोजीशन मैं सोच रहा हूँ ना, यहाँ से bank nifty नीचे ही आना चाहिए, ऐसा मेरा व्यू है। क्योंकि देखिए 48,000 का इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल के ऊपर में कहीं ना कहीं एक डब्ल्यू टाइप का पैटर्न बन रहा है। सो, यहाँ पर एक डब्ल्यू टाइप का पैटर्न देखते हुए और अभी ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में ना आपको क्लियरली दिख जाएगा कि nifty में आ, एक डब्ल्यू टाइप का पैटर्न बन चुका है, ठीक है। सो, हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर तुरंत में एक पोजीशन बनाने का ट्राई करूँगा मैं। थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट अगर यहाँ पर आ जाता है, मतलब 290 चल रहा है, थोड़ा बहुत हम लोग डिस्काउंट प्राइस पे ले लेते हैं इसको 285 के आसपास में। तो चलो सबसे पहले इसको आने देते हैं हमारे डिस्काउंट एरिया पे। और देखिए nifty के चार्ट में क्या हुआ है, एक डब्ल्यू टाइप का क्लियर कट पैटर्न आपको दिख रहा होगा। तो यही पैटर्न को आइडेंटिफाई किया है मैंने, और क्लोजिंग के ऊपर मैंने हमेशा से बताया है आपको कि जब जब हमको मतलब डब्लू पैटर्न मिलता है या कोई बाइंग साइड का एक पैटर्न बनता है ना, तो वहाँ पर मोस्टली वो फेलियर होता है, ठीक है, वो पैटर्न। अरे यार यहाँ पर तो पोजीशन निकल गई, अरे यार, अरे रे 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 बहुत सो क्या बताऊँ अब, मतलब पूरा ऊपर ही ऊपर निकल रहा है। तो जहाँ पर मेरी एंट्री हो जानी चाहिए थी, आप लोगों के साथ भी मैंने शेयर किया था कि यहाँ से एंट्री हो जानी चाहिए क्योंकि डब्ल्यू टाइप का पैटर्न बन चुका है। और मैं आपको बताऊँ ना, यहाँ पर मेरा कितना प्रॉफिट चल रहा है, एक भी प्रॉफिट नहीं चल रहा है यहाँ पर, मतलब एंट्री हुई नहीं अपनी, क्योंकि मतलब देखिए चढ़ती हुई ट्रेन में मुझे चढ़ना पसंद नहीं है। देखिए जहाँ पर मैंने पोजीशन लगाया है वहीं पर अगर मेरी एंट्री हो जाती तो मैं वहाँ पर एंट्री बना लेता। कोई नहीं, थोड़ा बहुत साइकोलॉजिकली मेरे को वीक साउंड हो रहा है अभी, क्योंकि देखिए अभी क्या हो गया है ना, मेरा मतलब जो ट्रेड था इतना बड़ा ट्रेड चले गया है, ठीक है, हाथ से। अब क्या होगा, यहाँ से दो पॉसिबिलिटीज़ है, या तो मैं एक रिवेंज मोड पे चले जाऊँगा आज कि यार मेरा प्रॉफिट एक तो मिस हो चुका है आज का, या हम लोग कुछ अलग ट्रेड आइडेंटिफाई करेंगे। हाँ भले ही हमारा बड़ा प्रॉफिट मिस हुआ है, 70-80 पॉइंट्स का भी प्रॉफिट चल रहा होता, बट नेवर माइंड, हम लोग फिर से कुछ एक सेटअप ढूंढने का ट्राई करता हूँ मैं यहाँ पर। और आप यार यकीन नहीं मानोगे, 100 पॉइंट्स दे दिया इसने जहाँ से एंट्री हुई है। सो मतलब क्या बोलूँ, हो जाता है। देखिए मेरे को आपके लिए वीडियोस, सो देखिए अभी मतलब यहाँ पर ना एक सेटअप मैंने आइडेंटिफाई किया है। nifty एनीवेज ना ऊपर जाते जाएगी यहाँ तक के, एटलीस्ट मुझे लग रहा है श्योर शॉट हमें 25 पॉइंट्स मिल जाएंगे। क्योंकि देखिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट जो होता है ना, वो टूल ही एक ऐसा चीज़ है जहाँ पर रिट्रेसमेंट हम लोग प्ले कर सकते हैं। अब बहुत लोग क्या करेंगे, 0.5 0.6 एरिया के आसपास में सेल करने का ट्राई करते हैं। एंड मेरा थोड़ा सा स्ट्रेटेजी अलग है, मैं थोड़े से अपने टारगेट्स वहाँ तक के रिवाइज करने की कोशिश करता हूँ, जिससे कि मतलब मेरा एक सिक्योर प्रॉफिट बुकिंग हो जाए। देखिए अभी मुझे 100 क्वांटिटीज़ लेने का मैंने सोचा, nifty में। सो यहाँ पर क्या होगा, मेरा टारगेट है ट्वेंटी रुपीज़ का, तो ट्वेंटी इंटू हंड्रेड मतलब टू थाउजेंड रुपीज़ मैं प्रॉफिट बुक करूँगा, एल्स थाउजेंड रुपीज़, twelve hundred, fifteen hundred के आसपास में मेरा लॉस होने वाला है। यूजुअली आपको पता है हमेशा से मैं nifty प्रेफर करता ही नहीं हूँ, क्योंकि nifty में कैसा है बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए रहता है एंड nifty काफ़ी ज़्यादा पेशेंस भी टेस्ट करता है, आप लोग भी अग्री करेंगे मेरे साथ। देखिए bank nifty में क्या होता है, वॉलेटिलिटी के चक्कर में ना वो हमें समझ में आ जाता है, मतलब मैं एक्सपीरियंस्ड हो चुका हूँ bank nifty ट्रेड करने में। हालांकि nifty में मुझे अब कैसा लग रहा है कि यार इतना स्लो मोमेंटम है, मतलब बीस रुपये भी जाएगा कि नहीं वो मुझे थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है। आ, सो देखते हैं, इसको होल्ड ही करूँगा अभी ट्रेड को, क्योंकि एंट्री हो गई है। एंड जैसे कि आपको पता है मेरा न्यू ईयर रिजोल्यूशन ही यही है कि अगर मेरी एंट्री हो चुकी है ना तो मैं वहाँ पर एग्जिट करूँगा नहीं। एक तो स्टॉप लॉस लेंगे या तो टारगेट लेंगे, या बहुत ज़्यादा जब मुझे पता लग जाता है कि स्टॉप लॉस होने वाला है मैं तभी एग्जिट करूँगा। ऐसे फोमो में तो एग्जिट करता नहीं हूँ, आप लोगों ने भी लास्ट थ्री फोर वीडियोज़ में देखा ही होगा। ठीक है, अभी सेवन हंड्रेड के आसपास में प्रॉफिट चल रहा है, यूजुअली two thousand, two thousand four hundred के आसपास में प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ आज मैं। So I am well to do, क्योंकि एट्टी पॉइंट्स के आसपास में प्रॉफिट मेरा मिस हो चुका है मॉर्निंग में। सो, वो थोड़ा सा लग रहा है ख़राब, क्योंकि और हम लोग का ये जो ट्रेड है ना कॉल साइड का, वो थोड़ा सा एक अगेंस्ट the trend है। अब बहुत लोग बोलते हैं ट्रेंड के अगेंस्ट में नहीं जाना, देखिए मुझे जो सही लगता है मैं वो करता हूँ, बस अपना रिस्क मैनेजमेंट आपको फॉलो करना होता है एंड उसी के साथ साथ में आपको सब कुछ मिल जाता है। देखिए यहाँ से पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स एरिया के आसपास में आ रहा है, हाँ थोड़ा बहुत और है हमारे पास टारगेट, सो होल्ड करते हैं यहाँ पर। एटलीस्ट फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तो भी यहाँ पर प्रॉफिट मिलता है हमें bank nifty में। सो यहाँ पर हम लोग कुछ सोचेंगे, ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग का, एल्स हम लोग नहीं सोचने वाले क्योंकि मेरा स्टॉप लॉस लिमिट ही बहुत बड़ा है। स्टॉप लॉस लिमिट ही दस बारह पॉइंट का है, उसके अगेंस्ट में सात आठ पॉइंट का मैं क्या करूँगा बताइए। एंड यार अभी तक क्या आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए वीडियो को, और अपने चैनल पर 500 सब्सक्राइबर जल्द ही हम लोग कंप्लीट करने वाले। आप लोग डेली ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए यार, मतलब मुझे भी अच्छा लगता है। मैं भी मतलब न्यू स्ट्रेटेजीज, देखिए अभी किसी का तो कमेंट आया था B T S T strategy share करने के लिए, डेफिनेटली मैं आने वाले दिनों में B T S T strategy का, मेरे पास ना मतलब तीन सुपर सेटअप्स है बी टी एस टी के। अगर तीनों सुपर सेटअप्स आप लोगों को समझ गए ना, मैं आपको बता रहा हूँ जो सेटअप्स अगर बन चुके हैं और उस दिन अगर बी टी एस टी में प्रॉफिट नहीं हुआ या फ्लैट ओपनिंग में आप लोग को मतलब कॉस्ट टू कॉस्ट भी निकल गए, तो यार वो सेटअप बहुत वर्किंग है, क्योंकि B T S T it's high, मतलब ज़्यादा लॉस मिलने के चांसेस होते हैं। सो देखिए ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड की कॉल हमारा उसमें कैसे कॉस्ट टू कॉस्ट तो हम लोग यहाँ पर चल रहे हैं, बट एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि मार्केट यहाँ से एक स्टीप फॉल भी ले सकता है, कहीं ना कहीं एक शार्प रिकवरी भी ले सकता है। चलो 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 47,936, बढ़िया बढ़िया। एक bank nifty में हम लोग आइडेंटिफाई कर रहे हैं यहाँ पर ट्रेड 47,928। अगर यहाँ पर एक छोटी सी ग्रीन कैंडल क्लोज हो जाती है, मैं तुरंत बता रहा हूँ मैं यहाँ पर कॉल साइड एंट्री लेने वाला हूँ। अब आप लोग बोलेंगे क्यों? देखिए पीएसवाई लेवल से रेजिस्टेंस ले चुका है मार्केट ने, दो बार लिया है। देखिए 48,000 के लेवल से दो बार मार्केट गिर चुका है। bank nifty पर ध्यान दीजिए आप लेफ्ट साइड स्क्रीन पे। अब जब यहाँ से दो बार गिर चुका है मार्केट तो it means यहाँ पर सेलर्स इंटरेस्टेड है, सेलर्स को यहाँ पर भरोसा है कि मार्केट नीचे जाने वाला है एंड उसी को देखते हुए हम जैसे लोग भी यहाँ पर सेलिंग का प्लान कर रहे हैं, ठीक है। सो अगर यहाँ पर एक छोटी सी ग्रीन कैंडल बनती है, मैं यहाँ पर अपर साइड के लिए एंट्री लूंगा क्योंकि एक एम पैटर्न भी बन रहा है bank nifty में एंड थोड़ी बहुत रिकवरी देखिए nifty में कितनी बड़ी रिकवरी आ गई यार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो एक कॉल साइड पोजीशन मैं तुरंत बनाऊंगा bank nifty में। कहाँ पर है 47,800। चलो 15 क्वांटिटी के साथ ही लेंगे क्योंकि ज़्यादा मैक्सिमाइज नहीं करना है रिस्क को। अगर यहाँ से अगेंस्ट में भी जाता है तो 2000 के आसपास के लॉस में हम लोग निकलेंगे, एल्स 2000 के दोनों के प्रॉफिट के बराबर निकलेंगे। अब यहाँ से मैंने एंट्री क्यों बनाया है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है मैंने आपको बता दिया। दो बार पीएसवाई से रेजिस्टेंस लिया है, जहाँ पर सेलर्स आइडेंटिफाई मैंने कर लिया है और वहाँ पर एक एम टाइप का पैटर्न भी बन चुका है nifty में, nifty बैंक में। यहाँ से हम लोग का स्टॉप लॉस रहेगा 60 पॉइंट्स के आसपास में and target around to around 100 point plus ही जाना चाहिए मेरे हिसाब से bank nifty. और एक बार 48,000 का ऊपर का ब्रेकआउट होता है फिर मैं यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं हूँ बाइंग साइड के लिए। हो सकता है कि मार्केट सेलिंग साइड कंटिन्यू करे और बस मुझे अपना टारगेट्स पता है, स्टॉप लॉसेस पता है और उसके बाद में मैं एनालिसिस नहीं करूँगा कि मार्केट और कितना ऊपर जाएगा और कितना नीचे आएगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं एक अच्छा खासा ट्रेड अपना मिस कर चुका हूँ। अगर यहाँ से मेरा टारगेट हिट हो जाता है टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में, सो मैं यहाँ पर एग्जिट करूँगा, एल्स हम लोग यहाँ पर स्टॉप लॉस ले लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। एंड और एक चीज़ देखिए, अभी मैं 60 क्वांटिटीज़ में रोज़ ट्रेड करता हूँ, आप लोगों को भी पता होगा, बट 60 क्वांटिटीज़ के साथ मैं आज ट्रेड नहीं ले सकता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरी nifty में एक साइड की पोजीशन बन चुकी है 100 क्वांटिटीज़ के साथ में एंड bank nifty में 15 क्वांटिटीज़ के साथ में ही लिया हूँ, क्योंकि देखिए मैंने कभी nifty में ज़्यादा ट्रेड किया नहीं है, सो मुझे यहाँ पर पता नहीं है कि देखिए स्पाइक्स में कितने पॉइंट का एसएल जा सकता है, इसलिए नहीं तो मैं bank nifty में 30 क्वांटिटीज़ भी ले सकता हूँ मेरे रिस्क एपेटाइट के हिसाब से। बट एनीवेज हम लोग छोटा छोटा प्रॉफिट आज एम करने का ट्राई करूँगा एंड उसी के साथ में यार आप लोग देख रहे हैं, देखिए लाइव ट्रेड में ना यही चीज़ सीखने के लिए रहती है। आप लोगों को ये ध्यान देना पड़ेगा कि मतलब मैं कहाँ पर एंट्री लेता हूँ, कहाँ पर एग्जिट प्लान करता हूँ, कैसे मेरे ट्रेड मिस हो चुके हैं तो मैं अपने साइकोलॉजी को कंट्रोल में रखता हूँ। आपको मतलब और कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। प्रॉफिट लॉस आपका है नहीं, मेरा है। कंप्लीटली आपको नॉलेज पर ध्यान देना चाहिए। मैं कहाँ पर टारगेट्स लेता हूँ, कहाँ पर मेरे एसएल रहते हैं, मैं कितने पॉइंट का ही एसएल लेता हूँ, मैं क्या सोचता हूँ ट्रेड के दौरान, ये सब चीज़ें आप लोगों को कहीं ना कहीं एक मास्टरी के लेवल तक के पहुँचाएगी, ठीक है। एंड uh, जो भी यार ये वीडियो को यहाँ तक के देख रहा होगा, I am very grateful that you are watching my video and I am pretty sure market में आप लोग uh, मेरा अगर कंटेंट फॉलो करोगे तो इजीली लॉस तो करोगे नहीं। देखिए एटलीस्ट ब्रेक इवन या छोटा लॉस छोटा प्रॉफिट या बड़ा प्रॉफिट ज़रूर करोगे, ठीक है। एंड आने वाले दिनों में मैंने आपको जैसे कि बताया है कि मैं अपनी स्ट्रेटेजीज पूरी शेयर करूंगा, बस आप लोगों को क्या करना होगा, सब्सक्राइब करते चलना होगा चैनल को। एंड अगर आप लोग इस वीडियो पर लाइक कर देंगे तो मेरा वीडियो, तो क्या बोला था यार, आ, मार्केट जाएगा ही ऊपर, ये मुझे थोड़ा सा बिलीफ था। चलो nifty में मैंने एग्जिट कर दिया है, आ, क्योंकि देखिए अभी मैं दो क्वांटिटीज़ को ना साथ में ट्रेलिंग नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मेरा जो टारगेट था पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स एरिया तक के ही था एंड वहाँ तक के nifty आ चुका है। एंड रही बात bank nifty की, सो देखिए अगर मैं यहाँ पर सिक्सटी क्वांटिटीज़ आपके सामने लेता तो अराउंड टू अराउंड अभी मेरा प्रॉफिट ट्वेंटी फोर हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड या थ्री थाउजेंड तक के चलता, ठीक है। बट मैंने क्या बोला था आपको, फोर्टी एट थाउजेंड के लेवल से दो बार रेजिस्टेंस ले रहा है एंड क्या हुआ देखिए बताइए, मार्केट में फोर्टी एट थाउजेंड के लेवल अभी ब्रेक होने वाली है। चलो ब्रेक भी हो गई, forty eight thousand five, forty eight thousand three, चलो होल्ड कर रहा है। Anyways fifty four points, let's go let's go यार, बहुत बढ़िया प्रॉफिट चल रहा है। देखिए मैं इससे डरता नहीं हूँ कि मेरा छोटा प्रॉफिट हो गया या बुरा नहीं लगता है मुझे छोटा प्रॉफिट हो गया या कुछ हो गया। देखिए मुझे भरोसा है कि मेरा एनालिसिस काम कर रहा है एंड एक दिन यही एनालिसिस मेरे को बड़ा पैसा देने वाला है। सो इसके लिए मैं रेडी बैठा रहता हूँ। चलो यहाँ पर एग्जिट कर देंगे। चलो बहुत बढ़िया स्पाइक्स आ गई है, अब यहाँ पर मैं रुकने वाला हूँ नहीं। चलो एग्जिट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करते चलिए यार। 500 सब्सक्राइबर्स प्लीज़ जल्दी से कंप्लीट करवा दीजिए। एंड uh, बहुत अच्छा लगता है मतलब आप लोगों के साथ मैं ऐसे शेयर करता हूँ वीडियो। एंड uh, अभी कुछ दिन हो सकता है मैं थोड़ा सा इनएक्टिव रहूँ, बट आई एम श्योर मैं आपके साथ uh, पूरा पी एन एल अपडेट करूँगा डेली का, जो होगा कम्युनिटी टैब में अपडेट कर दूंगा कि मेरा प्रॉफिट लॉस क्या हुआ है। हो सकता है मेरे लाइव ट्रेड वीडियोस ना आ पाए दस पंद्रह दिन, बट ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए कितने पॉइंट्स कैप्चर किया मैंने यहाँ पर, और देखिए nifty भी शूट अप कर दिया, bank nifty भी कहीं ना कहीं शूट अप कर दिया। हो सकता है।